नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस चैनल में हार्दिक स्वागत है। अति महत्वपूर्ण notes श्रृंखला के अंतर्गत कक्षा 12 हिंदी में वितान भाग 2 से पाठ हैं। आज का पाठ है सिल्वर वेडिंग मनोहर श्याम जोशी। आइए कवि परिचय देखते हैं। मनोहर श्याम जोशी का जन्म 1935 कुमाऊं में हुआ था। आप प्रसिद्ध पत्रकार एवं टेलीविज़न धारावाहिक लेखक हैं। आपकी प्रसिद्ध रचना क्या पर 2005 में साहित्य अकादमी सम्मान मिल चुका है। आइए प्रमुख रचनाएं देखते हैं। कुरु कुरु स्वाहा, कसप, हरिया हरक्यूलिस की हैरानी, हमजाद, क्याप, ये आपके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। एक दुर्लभ व्यक्तित्व, कैसे किस्सा गो, मंदिर घाट की पौड़ियाँ, टट्टा प्रोफेसर, षष्ठी वल्लभ पंत, नेताजी कहीन, इस देश का यारों क्या कहना, ये आपके व्यंग्य संग्रह हैं। बातों बातों में 21वीं सदी, ये आपके साक्षात्कार लेखक संग्रह हैं। लखनऊ मेरा लखनऊ, पश्चिमी जर्मनी पर एक उड़ती नज़र, ये आपके संस्मरण हैं। हम लोग, बुनियाद, मुंगेरी लाल के हसीन सपने, ये आपके टेलीविज़न धारावाहिक हैं। आइए कहानी के प्रमुख पात्रों को देखते हैं। यशोधर पंत जो कि मुख्य पात्र हैं और सेक्शन ऑफिसर के पद पर हैं। यशोधर पंत के तीन लड़के और एक लड़कियां हैं, जिसमें पहला बड़ा लड़का जिसका नाम भूषण है, जो कि विज्ञापन संस्था में नौकरी करता है। दूसरा बेटा आईएएस की तैयारी कर रहा है। तीसरा बेटा अमेरिका चला गया है। बेटी तमाम प्रस्तावित वर को अस्वीकार कर चुकी है। फिर आते हैं कृष्णानंद पांडे किशनदा, जो कि यशोधर जी के मार्गदर्शक हैं। चड्डा मेनन, ये इनके साथी कर्मचारी हैं। भगवान दास चपरासी हैं। जनार्दन जोशी इनके जीजा हैं। गिरीश जो कि यशोधर पंत की पत्नी का चचोरा भाई हैं और मार्केटिंग मैनेजर हैं। यशोधर बाबू ने मैट्रिक की परीक्षा कहाँ से पास की थी? तो रेमजे स्कूल अल्मोड़ा से। किशनदा ने यशोधर को कितने रुपए उधार दिए थे? पचास रुपए। यशोधर जी की शादी कब हुई थी? तो 6 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। कौन से एरिया की बदलती शक्ल देखकर यशोधर बाबू को बुरा सा लगता है? तो डी आई जेड एरिया। किशनदा किराए का क्वार्टर लेकर कहाँ पर रहे हैं? तो राजेंद्र नगर के अंतर्गत। मूर्ख लोग मकान बनाते हैं, सयाने उनमें रहते हैं, ये उक्ति किशनदा की है। बाहर बदरंग तख्ती पर क्या नाम लिखा था? Y D Pant. किशनदा शाम को ठीक चार बजे यशोधर बाबू के घर आया करते थे। किस दिन? तो प्रत्येक रविवार को। भूषण अपने पिता यशोधर बाबू के लिए क्या गिफ्ट लाया था? तो ऊनी ड्रेसिंग गाउन। लोग चले गए इसका मतलब यह थोड़ी है कि आप गमछा पहनकर बैठक में आ जाएं, ये कथन यशोधर जी की बेटी का है।